हेलो फ्रेंज मैं हूँ स्वेता और आप सभी का कल्डोने कीचन में बहुत बहुत स्वागत है आज कल्डोने कीचन में बनने जा रहा है साबूदाने की बहुत ही टेस्टी और कुरकुरी थाली पीड फ्रेंड्स आप इसे वरत के साथ ही साथ आप इसे जब आपको कुछ कुरकुरा और अलग खाने का मन हो तो आप इसे बना सकते हैं तो चलिए बिना वक्त जाये करते हुए हम इस रशीपी को देख लेते हैं तो यहां पर मैंने लिया है एक कटोरी भीगा हुआ साबुदाना जिसे मैंने रात में भीगो कर रख दिया था आप देख सकते हैं कि यह अच्छे से भीग गए हैं अब हम यहां लेंगे दो उबले हुए आलू जिसे मैंने मैशर से मैश कर लिया है इसे कर्टोरी से हम यहां पर लेंगे रोस्ट किया हुआ फल्ली दाने का कुट पास इच्छे बारिक कटी हुई हरी मेच आप चाहे तो लाल मेच पाउडर भी योज कर सकते हैं थोड़ी सी धन्यापत्ती यह ओप्शनल है अगर आप उपवास में धन्यापत्ती नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं स्वात के अनुशा नमक अब हमें इन सब को अच्छे से मिला लेना है और हमें इसका एक अच्छा सा डो तेयार कर लेना है ध्यान रहे हमें इसमें पानी मिश नहीं करना है तो कि साबुदाना हमारा अच्छे से भीग गया है और नमक की वज़े से इसे मौशन मेजी जाएगा आप देख सकते हैं हमारा एक अच्छा सा डो बनकर रेडी हो गया है अब यहां पर मैंने एक सिंपल सी पॉलिथिन ली है जिसे मैंने कट कर लिया था आप भी कोई सी भी पॉलिथिन यूज कर सकते हैं अब हम इसमें इस ब्रस की शाहता से थोड़ा थोड़ा तेल इस केंगे नहीं अब हमें जो हमारा डो है ना उसकी छोटे छोटे बॉल्स लेने हैं और उसे राउंड करते हुए हातों से प्रेश करते जाना है और अब इसे पॉलिथिन में रग देजिए और थोड़ा थोड़ा करके हातों से दबाईए और गोल शेफ दे दिजिए जितना ह झाहे पतला कर सकते हैं हमें बस इसे हलके हाथों से शेफ देखे में दबाते जाना है यह देखिए इस तरह से अब यहाँ पर मैंने तवा पहले गर्म करने रख दिया था तो तवा हमारा गर्म हो चुका है अब हम इसमें लगाएंगे ठोड़ा तेद और इसमें डाल वाव आप देख सकते हैं यह वन साइड से कितना अच्छा पक चुका है अब हमें इसमें थोड़ा तेल और छिड़कना है ताकि दूसरी साइड से भी यह अच्छे से पक जाए यह देखे फ्रेंट्स हमारी थाली पेड दिख रहे है न टेस्टी और जबरदस्त अब इसी तर और अच्छी दिख रहे हैं आप इसे वरत के साथ सब बिना वरत के भी नास्टे में भी बना सकते हैं अगर आपका कुछ कुरकुरा और टेस्टी खाने का मन हो तो यह एक अच्छा ओप्शन है तो फ्रेंश आपको आज की हमारी रेशिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज बाइबाइ